डियर स्टूडेंट, ई क्लासरूम में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में आदर्श बदला इस कहानी का भाग चार पढ़ने जा रहे हैं, जिसके लेखक है सुदर्शन। भाग एक, दो, तीन में कहानी का कुछ हिस्सा प्रस्तुत किया गया। संक्षेप में यदि कहूँ तो आगरा शहर में साधुओं की मंडली पहुँची थी। साधुओं की मंडली गीत गा रही थी। सिपाहियों ने साधु की मंडली को पकड़कर बादशाह अकबर के दरबार में प्रस्तुत किया, जहाँ तानसेन के साथ उनकी संगीत की प्रतियोगिता हुई। तानसेन ने राग विद्या संगीत से संबंधित साधुओं को कुछ प्रश्न पूछे। साधु उसका जवाब नहीं दे, दे सके और जिसके कारण उन्हें मृत्युदंड की सजा हुई। इस साधुओं के दल में, साधुओं की मंडली में बैजू के पिता भी थे। बैजू भी उसमें शामिल था। जैसे उन्हें मृत्युदंड की सजा हुई, तानसेन ने दस साल का जो बैजू था उसे छोड़ दिया और बाकी साधुओं को फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया। बैजू अपनी आँखों के सामने अपने बाबा को, जो साधुओं के दल में शामिल थे, फांसी के फंदे पर चढ़ता हुआ देखता है और अपने बाबा की मृत्यु अपनी आँखों से देखता है। वो बेहद दुखी हो जाता है और रोता हुआ अपनी कुटिया में पहुँचता है और बिलक बिलक कर रोने लगता है। कुटिया में रोते हुए उस बच्चे की आवाज़ सुनकर बाबा हरिदास उस कुटिया में पहुँच जाते हैं। बैजू को देखते हैं। बैजू की आँखों में करुणा, दुख, क्रोध और आँसू बह रहे थे। बाबा हरिदास बैजू की आँखों की करुणा, दुख, क्रोध और आंसुओं को देखकर द्रवित हो जाते हैं। उनका धीरज भी टूट जाता है और वो बैजू से, बैजू को गले से लगाते हैं और उसे कहते हैं, तुम्हारे साथ जो अन्याय हुआ है उस अन्याय का प्रतिशोध यदि तुम्हें लेना है तो उसके लिए मैं तुम्हें हथियार दूँगा। जैसे बैजू बाबा हरिदास की बात सुनता है वो खुश होता है, उछल पड़ता है। परंतु बाबा हरिदास बैजू से कहते हैं कि तुम्हें बारह वर्ष तक संगीत विद्या की साधना करनी होगी, तपस्या करनी होगी, तभी जाकर तुम्हें ये हथियार मिलेगा। बैजू तैयार हो जाता है, संगीत विद्या की साधना करता है, बारह वर्ष तक संगीत कला का अध्ययन करता है और बारह वर्ष के पश्चात दिनों दिन संगीत विद्या में कुशल हो जाता है, माहिर हो जाता है। अब बैजू जो दस साल का था अब जवान हो गया। जवान हो जाने के बाद अब उसकी संगीत विद्या में भी कुशलता आ गई और बैजू अब ऐसा गीत गाता था कि पत्थर पिघल जाते थे, पशु पक्षी मोहित हो जाते थे। अब बैजू इतना कुशल हो जाने के बाद एक दिन बाबा हरिदास उसे पास बुलाकर कहते हैं कि मेरे पास जो कुछ था मैंने तुम्हें दे दिया, अब मेरे पास देने के लिए कुछ नहीं है।
बैजू कहता है कि मैं आपके उपकार जीवन भर नहीं भूलूँगा। बाबा हरिदास कहते, ऐसा मत कहो, कुछ और कहो जो मैं सुनना चाहता। बैजू कहता है, क्या कहूँ? तो बाबा हरिदास झट से कहते हैं, प्रतिज्ञा करो कि जो कुछ तुमने संगीत विद्या प्राप्त की है उससे किसी को हानि ना पहुंचाओगे। बैजू गुरु की आज्ञा मानकर कहता है कि मैं जो कुछ भी संगीत विद्या प्राप्त करूँगा उससे किसी को हानि नहीं पहुंचाऊंगा। परंतु बैजू को बहुत दुख होता है, क्रोध होता है, क्योंकि जो संगीत विद्या उसने प्राप्त की थी वो अपने बाबा की मृत्यु का प्रतिशोध लेने के लिए, लेकिन आज गुरु ने उस संगीत विद्या की धार जो बैजू ने प्राप्त की थी उस धार को ही गुरु ने बोथरा कर दिया था। अर्थात उस संगीत विद्या से अब बैजू कुछ नहीं कर सकता था। लेकिन फिर भी बैजू बड़ा होकर आगरे की सीमा में पहुँच जाता है। अब यह पृष्ठ क्रमांक अठारह पर यह वर्णन है जिसे मैं पढ़ रहा हूँ। कुछ दिन बाद एक सुंदर युवक नवयुवक साधु आगरे के बाजारों में गाता हुआ जा रहा था। ये नवयुवक साधु बैजू बावरा था। लोगों ने समझा कि इसकी भी मौत आ गई, क्योंकि लोगों को पता था कि जो कुछ, जो कोई भी आगरे की सीमा में गाता है वो तानसेन से हार जाता है और उसे मृत्यु की सजा होती। इसलिए लोगों को लगा कि बैजू को बैजू को भी मौत आ गई। वे उठे कि उसे नगर की रीति, रीति अर्थात नियम, अनुशासन की परंपरा की सूचना दे दे। मगर वो पहुँचने से पहले ही मुग्ध, मुग्ध होना अर्थात मोहित होना, आकर्षित होना, मोहित होकर अपने आप को भूल गए और किसी को साहस न हुआ कि उससे कुछ कहे। बैजू का गीत ही ऐसा था कि जो बात लोग उसे बताना चाहते थे वो बात लोग बताना ही भूल गए गीत सुनकर। इतने उसकी गीत में या गायन में जादू था, लोग कुछ कहे यही भूल गए थे। दम के दम, दम के दम शब्द करते उसी समय में ये समाचार नगर में जंगल की आग के समान फैल गया कि एक साधु आया है जो बाजारों में गा रहा है। सिपाहियों ने भी ये खबर सुन ली, हथकड़ियां संभाली और पकड़ने के लिए साधु की ओर दौड़ पड़े। सिपाहियों की अवस्था भी लोगों की तरह ही हो गई। सिपाहियों का रंग पलट गया। रंग पलटना मतलब अवस्था बदलना, स्थिति बदलना। साधु के मुखमंडल, मुखमंडल अर्थात चेहरा, चेहरे से तेज की किरणें, किरणें ये शब्द है, ये अनेक वचन है किरण इस शब्द का। किरणें फूट रही थी जिनमें जादू था, मोहिनी थी और मुग्ध करने की शक्ति थी। लेखक ने यह साधु के अर्थात बैजू के मुखमंडल का वर्णन किया कि बैजू का मुखमंडल ऐसा था कि जिस पर तेज था, तेज की किरणें थी, जादू था उसमें, मोहिनी थी, मुग्ध करने की शक्ति थी। तपस्या से, साधना से मनुष्य का व्यक्तित्व बदल जाता है, मनुष्य का रूप रंग बदल जाता है, मनुष्य में, व्यक्ति में एक प्रकार का आत्मविश्वास छलकता है और वो चेहरे पर दिखाई देता है। वो आत्मविश्वास बैजू के चेहरे पर था, ऐसा लेखक यहाँ कहना चाहते हैं। सिपाहियों को न अपनी सुध सुध अर्थात होश, न सुध रही, न हथकड़ियों की, न अपने बल की, न अपने कर्तव्य की, न बादशाह की, न बादशाह के हुक्म की। यह लेखक ने बैजू के गीत का सिपाहियों पर क्या प्रभाव पड़ा इसका वर्णन किया है। तो सिपाही पर प्रभाव ऐसा पड़ा कि सिपाही अपनी होश खो बैठे, अपनी हथकड़ियों को भूल गए, अपने कर्तव्य को भूल गए, लोगों को बादशाह की या सिपाहियों को बादशाह की सुध नहीं रही और बादशाह के हुक्म की भी याद नहीं रही। वे आश्चर्य से उसकी मुख की ओर देखते रहे। इस प्रकार बैजू का मुखमंडल था, जहाँ सरस्वती का आवास था, जहाँ से संगीत की मधुर ध्वनि की धारा बह रही थी। सिपाही जो बैजू के मुखमंडल को देख रहे थे, उस मुखमंडल से संगीत और गीत की मधुर धारा निकल रही थी और वो मस्त हो गए थे। साधु मस्त था, सुनने वाले मस्त थे, मस्त थे मतलब मुग्ध थे। जमीन आसमान मस्त थे। जमीन आसमान ये शब्द आया है, इसमें इसके बीच हाइपन लगा है। ये जमीन आसमान शब्द शब्द युग्म है। जमीन आसमान मस्त थे, गाते गाते साधु धीरे धीरे चलता था, या गाते गाते धीरे धीरे, ये दो शब्द है। तो ये जोड़े वाले शब्द है, इन्हें शब्द युग्म कहा जाता है। और श्रोताओं का समूह, समूह अर्थात भीड़, जिसके लिए पर्यायवाची शब्द है हुजूम। भीड़ भी धीरे धीरे, फिर से एक बार शब्द आया है शब्द युग्म, धीरे धीरे चलता था। ऐसा मालूम होता था जैसे एक समुद्र है जिसे नवयुग साधु आवाज की जंजीर से खींच रहा है और संकेत से अपने साथ आने की प्रेरणा कर रहा है। लेखक ने यहाँ लोगों का वर्णन करते हुए कहा है कि लोग माने समुद्र है और बैजू आवाज़ की जंजीर से उस समुद्र को खींच रहा है, अर्थात लोगों को अपने साथ आने का इशारा कर रहा है। यह संकेत शब्द है, संकेत का अर्थ है इशारा करना। मुग्ध जन समुदाय चलता गया, पता नहीं किधर को, पता नहीं कितनी देर, एकाएक गाना बंद हो गया। जादू का प्रभाव टूटा तो लोगों ने देखा कि वे तानसेन के महल के सामने खड़े हो गए। बैजू गीत गा रहा था, लोग उसके पीछे पीछे चल रहे थे।
लोगों को पता नहीं था वो किस किस ओर जा रहे हैं और कितनी देर तक जाना है, क्योंकि बैजू के गीत का प्रभाव ही ऐसा था कि जो कोई एक बार सुनता था मोहित होकर उसके पीछे चला जाता था। एकाएक बैजू ने अपना गाना बंद कर दिया और जैसे ही गाना बंद हो गया तो उसकी गीत का जादू था, वो जादू का प्रभाव टूट गया और लोग होश में आ गए। होश में आने के बाद लोगों को पता चला वे तो तानसेन के महल के सामने खड़े हैं। उन्होंने दुख और पश्चाताप से हाथ मले और सोचा, हम ये कहाँ आ गए। साधु अज्ञान में ही मौत के द्वार पर आ पहुंचा, ऐसे लोगों को लगा। लोग सोचने लगे, अरे ये साधु तो अब मौत के दरवाजे पर आ गया है, अब तानसेन के सामने ही खड़ा होगा तो तानसेन इसे हरा देगा और मृत्यु की सज़ा होगी। लोग ये भी सोचने लगे कि भोली भाली चिड़िया अपने आप अजगर के मुंह में आ फंसी थी। भोली भाली चिड़िया मतलब बैजू बावरा अपने आप अजगर के मुंह में आ फंसी थी। अजगर मतलब तानसेन, तानसेन के सामने आ गई थी और अजगर के दिल में ज़रा भी दया नहीं थी। तो ऐसा लेखक ने वर्णन किया कि जो भोली भाली चिड़िया की तरह जो बैजू बावरा है वो अजगर की तरह जो तानसेन है उसके सामने आ गया है और अब अजगर रूपी तानसेन उस भोली भाली चिड़िया अर्थात बैजू को निगल लेगा, उसे अपने जाल में दबोच लेगा, अपना शिकार बना लेगा, ऐसा लेखक यहाँ बता रहे हैं। अब यहाँ पर जो परिच्छेद मैंने प्रस्तुत किया उस पर कुछ कृतियाँ इस प्रकार बन सकती है। पहली कृति है संजाल पूर्ण कीजिए। संजाल पूर्ण कीजिए में साधु की मुखमंडल की विशेषता, तो चार विशेषताएं यहाँ पर लिखनी है। तेज की किरणें थी, जादू था, मोहिनी थी, मुग्ध करने की शक्ति थी। दूसरी कृति बैजू के गीत का सिपाहियों पर प्रभाव। परिच्छेद में ये वर्णन आया है, कौन सा प्रभाव हुआ तो सिपाही सुध खो बैठे, हथकड़ियों का ध्यान नहीं रहा, अपने बल को भूल गए, अपने कर्तव्य को भूल गए। शब्द संपदा की कुछ कृतियाँ इस परिच्छेद पर इस प्रकार बन सकती है, जैसे विलोम शब्द लिखी है। आसमान ये शब्द परिच्छेद में है तो उसके लिए ज़मीन विलोम शब्द है। आग ये शब्द है, इसके लिए पानी। अज्ञान ये शब्द है, उसके लिए विलोम शब्द है ज्ञान। मधुर ये शब्द है, उसके लिए विलोम शब्द है कटु। परिच्छेद से शब्द युग्म ढूंढ कर लिखिए। शब्द युग्म कौन से है तो जोड़े वाले शब्द इस परिच्छेद में कौन से मिलते हैं? जमीन, आसमान, गाते गाते, भोली भाली, अपने आप।
ये शब्द यहाँ पर मिलते हैं। वचन बदलकर लिखिए, ऐसे कृति हो सकती है। परिचित के कुछ शब्द उनके वचन बदलकर लिखने हैं। अगर परिच्छेद में एक वचन वाला शब्द है तो वचन बदलकर अनेक वचन लिखना है, और अनेक वचन है तो एक वचन लिखना है। यह हथकड़ी शब्द है, हथकड़ी या वचन बदलकर इस प्रकार बनेगा। ध्वनि है, ध्वनि का अनेक वचन ध्वनिया। शक्ति है, शक्ति का अनेक वचन शक्तियाँ। किरण है, किरण का अनेक वचन किरणें। अभिव्यक्ति में इस परिच्छेद पर कौन सी कृति हो सकती है? तो संगीत मन को मोहित कर लेता है, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। मैंने यहाँ पर अपने विचार लिख कर दिए हैं, आप अपने खुद के विचार लिख सकते हैं। मैंने विचार इस प्रकार लिखे कि संगीत हमारी आत्मा है। हम जब भी उदास हो जाते हैं तो संगीत की बस एक मधुर धुन हमें गमों से हजार मील दूर ले जाती है, जहाँ हमारे आत्मा अलग रूप में खो जाती है, जहाँ हमारा कोई अस्तित्व नहीं होता है और हम अलग ही दुनिया में खो जाते हैं। हर एक उम्र का व्यक्ति संगीत से प्रभावित होता है। इस प्रकार 40 से 50 शब्दों में मैंने बात कही, आप आप खुद भी अपने विचार लिख सकते हैं। चलिए इस कहानी के अगले परिच्छेद की ओर चलते हैं, जो पृष्ठ क्रमांक 18 पर ही है। मैं पढ़ रहा हूँ। तानसेन बाहर निकला। अब लोग और बैजू बावरा तानसेन के महल के सामने आकर खड़े हो गए हैं, क्योंकि बैजू गीत गा रहा था और उसके प्रभाव के साथ लोग चल रहे थे और लोग और बैजू जब तानसेन के महल के सामने आ गए तो तानसेन बाहर निकला। वह वहाँ लोगों को देखकर हैरान हुआ, हैरान मतलब विस्मित हुआ, और फिर कुछ समझकर नवयुवक से बोला, तो शायद कदाचित, शायद का अर्थ है कदाचित आपके सिर पर मौत सवार है। नवयुवक साधु मुस्कुराया, हाँ मैं आपके साथ गान विद्या पर चर्चा करना चाहता हूँ। तानसेन बाहर निकला, बैजू से कहने लगा, तुम्हें पता नहीं है नियम के बारे में, शायद तुम्हारे सिर पर मौत सवार है। तानसेन को अपनी संगीत विद्या पर गर्व था और गर्व अहंकार में वह बैजू से कहता है, कदाचित तुम्हें पता नहीं है तुम मौत के द्वार पर खड़े हो। लेकिन बैजू तानसेन के अहंकार को समझ चुका था और बैजू ने संगीत विद्या में इतनी कुशलता प्राप्त की थी कि अब उसे विश्वास हो गया था कि वो तानसेन को पराजित कर सकता है। इसी विश्वास के साथ मुस्कुराते हुए कहने लगा वो, मैं आपके साथ गान विद्या पर चर्चा करना चाहता हूँ। तानसेन ने बेपरवाही से उत्तर दिया। बेपरवाही शब्द का अर्थ है निडरता से। बेपरवाही ये शब्द उर्दू भाषा का शब्द है। अच्छा, मगर आप नियम जानते हैं?
नियम नियम का अर्थ पर्यायवाची शब्द है शर्त। नियम कड़ा है और मेरे दिल में दया नहीं है। अब ये दिल शब्द भी उर्दू भाषा का है। मेरी आँखें दूसरों की मौत देखने के लिए हर समय तैयार है। नवयुवक साधु कहता है, और मेरे दिल में भी जीवन का मोह नहीं है, मैं मरने के लिए तैयार हूँ। अब तानसेन अहंकार में कहता है कि शायद मौत तुम्हारे सामने है और मैं किसी पर रहम नहीं करता हूँ। मेरी आँखें दूसरों की मौत देखने के लिए तैयार रहती है, ऐसा बैजू से कहता है। लेकिन बैजू तानसेन का जवाब देता है, मैं भी जीवन के प्रति किसी प्रकार का मोह नहीं रखता हूँ, मैं भी मरने के लिए तैयार हूँ और हरदम तैयार रहता हूँ। इस प्रकार बैजू तानसेन का मुकाबला करने के लिए तैयार होता है और उसे जवाब देता है। इसी समय सिपाहियों को अपनी हथकड़ियों का ध्यान आया। झंकारते हुए आगे बढ़े और उन्होंने नवयुवक साधु के हाथों में हथकड़ियाँ पहना दी। भक्ति का प्रभाव टूटा, श्रद्धा के भाव पकड़े जाने के भय से उड़ गए और लोग इधर उधर भागने लगे। सिपाही कोड़े कोड़े का अर्थ है चाबुक, बरसाने लगे और लोगों की, लोगों को तितर बितर करने लगे। लोगों के तितर बितर हो जाने के बाद नवयुवक साधु को दरबार की ओर ले ले चले। दरबार की ओर से शर्तें सुनाई गई। शर्त अर्थात नियम सुनाए गए कि कल प्रातःकाल नगर के बाहर वन में तुम दोनों का गान युद्ध होगा। गान युद्ध शब्द का अर्थ है गाने की प्रतियोगिता। अगर तुम हार गए तो तुम्हें मार डालने का तानसेन को पूर्ण अधिकार होगा और अगर तुमने उसे हरा दिया तो उसका जीवन तुम्हारे हाथ में होगा। सिपाहियों ने बैजू को पकड़ लिया, दरबार में पहुँचा दिया। दरबार में शर्तें सुनाई गई और शर्तें सुनाने के बाद ये कहा गया कि अगर तुम तानसेन के साथ हार गए तो तुम्हारी मृत्यु निश्चित है और तुम जीत गए तो तानसेन की जान तुम्हारे हाथ में। इस प्रकार बैजू को समझाया गया कि कल सुबह तुम्हारी संगीत प्रतियोगिता होगी और उस प्रतियोगिता में इस प्रकार की शर्तें होगी। अब यहाँ आकर हम रुकते हैं। ये इस परिच्छेद पर कौन सी कृतियाँ हो सकती तो देखिए, परिच्छेद पढ़कर निम्नलिखित कृतियाँ पूर्ण कीजिए। पहली कृति है लिखिए, दरबार की ओर से सुनाई गई शर्तें। अब इस परिच्छेद में दो शर्तें सुनाई गई। देखो, कल प्रातःकाल नगर के बाहर वन में तुम दोनों का गान युद्ध होगा, ये पहली शर्त। दूसरी, अगर तुम हार गए तो तुम्हें मार डालने का तानसेन को पूर्ण अधिकार होगा और अगर तुमने उसे हरा दिया तो उसका जीवन तुम्हारे हाथ में होगा। यह आपकी पाठ्य पुस्तक के स्वाध्याय में भी है।
सिपाहियों ने हथकड़ियों का ध्यान आने पर यह किया। क्या किया तो वो लिखना है। झंकारते हुए आगे बढ़े, बैजू को हथकड़ियाँ पहना दी, लोगों पर कोड़े बरसाने लगे, नवयुवक साधु को दरबार पर ले चले। शब्द संपदा की कौन सी कृतियाँ हो सकती है तो देखिए, निम्नलिखित शब्दों के लिए परिच्छेद से शब्द ढूंढ कर लिखिए। यहाँ कुछ शब्द दिए गए, उन शब्दों के लिए परिच्छेद से शब्द ढूंढ कर लिखने। पहला शब्द राज्यसभा है। अब राज्यसभा इस शब्द के लिए परिच्छेद में से शब्द ढूंढना है। मैंने ढूंढ कर दिया है दरबार। निर्भय शब्द है, परिच्छेद में इसके लिए शब्द है बेपरवाह। नियम शब्द है, इसके लिए परिच्छेद में शब्द है शर्त। कदाचित ये शब्द है, कदाचित इस शब्द के लिए भी परिच्छेद में शब्द है शायद। अब दूसरी कृति, परिच्छेद से उर्दू शब्द ढूंढकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। अब इस परिच्छेद में ढूँढने पर लगभग चार शब्द यहाँ मैंने ढूंढ कर निकाले, जैसे शायद, दिल, मगर, बेपरवाह, ये शब्द उर्दू है। इनका वाक्य में प्रयोग इस प्रकार की, शायद अब बरसात होगी। दिल शब्द का प्रयोग इस प्रकार है, तानसेन के दिल में किसी के लिए दया नहीं थी, मगर ये शब्द हमें घर से बाहर निकलना है मगर सोच समझकर। बेपरवाह, पढ़ाई के प्रति बेपरवाह होना अच्छा नहीं। यह पढ़ाई शब्द लिखा गया है तो ये थोड़ा गलत प्रिंट हो गया है, इसमें आ की मात्रा नहीं लगी है, तो पढ़ते समय पढ़ाई ऐसे पढ़ना है। अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति में इस परिच्छेद पर क्या अभिव्यक्ति होगी तो आत्मविश्वास से सफलता प्राप्त होती है, इस विषय पर 40 से 50 शब्दों में अपने विचार लिखिए। अब मैंने जानबूझकर यहाँ पर अपने विचार लिखकर नहीं दिए जो आपको खुद लिखने, लेकिन फिर भी विचार कैसे लिखने एक थोड़ी सी जानकारी देता हूँ। आत्मविश्वास हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण है, वो तो हमारे जीवन की रीढ़ की हड्डी है। बिना आत्मविश्वास के कोई भी मनुष्य इस संसार में, इस जीवन में नहीं रह सकता। आत्मविश्वास से ही मनुष्य जीवन को आगे बढ़ा सकता है और आत्मविश्वास से मनुष्य जीवन को जी सकता है। इसलिए जीने के लिए प्रत्येक मनुष्य को आत्मविश्वास होना चाहिए। आत्मविश्वास का अर्थ क्या है? खुद पर भरोसा करना, खुद पर विश्वास करना। जिन लोगों को खुद पर विश्वास होता है, खुद पर भरोसा होता है, वे लोग कभी भी असफल नहीं होते, अर्थात सफल होते। सफल होने के लिए, कोई भी बात हासिल करने के लिए सबसे पहले हमें अपने मन में आत्मविश्वास रखना चाहिए। इस प्रकार आप लिख सकते हैं।
आज के लिए बस इतना। अगली बार मैं इस कहानी का अगला भाग भाग पाँच लेकर आऊँगा, जिसमें कहानी के अगले परिच्छेद होंगे और उसकी जानकारी मैं आपको प्रस्तुत करूँगा। आज के लिए बस इतना काफ़ी है।